शिक्षक को समाज में सर्वोपरि माना गया है। शिक्षक ही है जो समाज को आईना दिखाकर उसे सही दिशा में ले जाता है। टीचर प्राथमिक स्कूल में हो, माध्यमिक में अथवा डिग्री कॉलेज में, ज़्यादातर लोग टीचिंग से जुड़ना चाहते हैं एवं अधिकांश छात्राओं का तो सपना ही पढ़ाने की जॉब हासिल करना होता है। आज का असिस्टेंट प्रोफेसर और प्रोफेसर बन भावी पीढ़ी का मार्गदर्शन करना चाहता है। मगर क्या आपको पता है कि असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और फिर प्रोफेसर कैसे बनते हैं? इसके लिए कितनी योग्यता जरूरी है और फिर इन पदों पर पहुंचने के बाद कितनी सैलरी मिलती है? अगर आप ये सारी बातें जानना चाहते हैं तो हम आपको बताएंगे। किसी भी डिग्री कॉलेज या यूनिवर्सिटी में शिक्षण कार्य असिस्टेंट प्रोफेसर के पद से शुरू होता है। ज़्यादातर ये भ्रांति है कि असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए पीएचडी अनिवार्य है, मगर ऐसा नहीं है। हाँ, इतना ज़रूर है कि पीएचडी की उपाधि के आधार पर आपको जॉब में प्राथमिकता ज़रूर मिल जाएगी। असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए किसी भी स्ट्रीम में मास्टर डिग्री में 55 परसेंट अंक होना अनिवार्य है। अनुसूचित जाति एससी, अनुसूचित जनजाति एसटी एवं अन्य पिछड़े वर्ग ओबीसी के अभ्यर्थियों के लिए 50 परसेंट अंक लाना आवश्यक किया गया है। यानी आप मान सकते हैं कि आपके 55 परसेंट अंक नहीं हैं तो आप असिस्टेंट प्रोफेसर नहीं बन सकते। यदि पहली अनिवार्यता को पूरा कर भी लेते हैं तो आपको उन्हें नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी नेट उत्तीर्ण करना होगा। असिस्टेंट प्रोफेसर मासिक सैलरी 50 से सत्तर हजार रुपये होती है। अनुभव बढ़ने के साथ ही यह सैलरी भी ग्रोथ होती है। ये आमतौर पर शैक्षिक संस्थानों के प्रबंधन में नेतृत्व की भूमिका निभाते हैं। एसोसिएट प्रोफेसर बनने के लिए आपको शिक्षण के क्षेत्र में कम से कम 10 से 12 साल का अनुभव जरूरी है। इसके साथ ही यह भी जरूरी है कि अपने पुस्तकों, शोध पत्रों की न्यूनतम संख्या प्रकाशित की हो। साल 2021 के बाद इस पद के लिए पीएचडी भी अनिवार्य कर दी है। कुछ राज्यों में कॉलेज व विश्वविद्यालय में तीन से चार वर्षों के बाद असिस्टेंट प्रोफेसर को एसोसिएट प्रोफेसर के पद पर पदोन्नति दी जाती है। कई देशों में एसोसिएट प्रोफेसर को एक पाठक के रूप में भी जाना जाता है। एक एसोसिएट प्रोफेसर वह होता है जिसने पीएचडी अर्जित की हो और एक शिक्षक के रूप में अभी तक वरिष्ठ के रूप में काफ़ी शिक्षण और अनुसंधान का अनुभव नहीं मिला है। बता दें कि असिस्टेंट प्रोफेसर पदोन्नति होकर एसोसिएट प्रोफेसर बनते हैं, जबकि एसोसिएट प्रोफेसर पदोन्नति के बाद प्रोफेसर कहलाते हैं।
यूनिवर्सिटीज या डिग्री कॉलेजेज में प्रोफेसर बनने के लिए आपको असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए ज़रूरी सारे मानकों को पूरा करने के लिए पीएचडी की उपाधि होना ज़रूरी है। दिमाग में ये बैठा लीजिए कि बिना पीएचडी के आप प्रोफेसर नहीं बन सकते, क्योंकि प्रोफेसर अपने सब्जेक्ट का एक स्पेशलिस्ट होता है, इसलिए आपको निर्धारित मापदंड जरूरी पूरी करने होते हैं। प्रोफेसर बनने के लिए आप नेट एग्जाम के साथ ही पीएचडी भी कर चुके हों और आपको लगभग पाँच साल का अनुभव होना जरूरी है। प्रोफेसर बनने के लिए नेट एग्जाम के अलावा स्टेट लेवल पर भी कई तरह के एग्जाम होते हैं, मगर नेट एग्जाम का फ़ायदा ये होता है कि आप देश के किसी भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में जॉब के लिए पात्र होते हैं, लेकिन स्टेट लेवल के एग्जाम के जरिए आप किसी भी स्टेट या कॉलेज या यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर बन सकते हैं। प्रोफेसर बनने के लिए उम्र सीमा का कोई भी प्रावधान नहीं है, लेकिन नेट एग्जाम जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए होता है उसके लिए उम्र सीमा 21 से 28 वर्ष निर्धारित है। आरक्षित वर्ग के कैंडिडेट को उम्र सीमा में नियमानुसार छूट भी मिलती है। प्रोफेसर की सैलरी एक लाख से सवा लाख रुपए प्रति माह हो सकती है।